हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही अमेजिंग सा एक वीडियो शेयर करने वाली हूँ। तो जैसे मैं डीआईवाई करती रहती हूँ, चीज़ें कुछ ना कुछ बनाती हूँ, तो फोम का भी यूज़ करती हूँ। जैसे ये फोम के देखो, अभी स्क्रैप फोम मेरे पास बहुत सारी पड़ी है, काफ़ी सारी पड़ी है, ये देखिए। तो काफ़ी टाइम ऐसी चीज़ें मैं संभाल के भी नहीं रख सकती, तो आज मैं इसी का यूज़ करने वाली हूँ। तो मैं सोच रही हूँ कि इससे एक बहुत ही बढ़िया सा मैं प्रोजेक्ट जो आज बनाऊँ, तो उसका वीडियो आपके साथ शेयर करूँ। तो वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा, वीडियो काफ़ी यूज़फुल रहेगा, पूरा देखिएगा। अगर अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, और चैनल पे अगर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आपसे ये रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बता दिया दिया करें कि आपको मेरे वीडियो कैसे लगते हैं। और अगर आप और भी कुछ सीखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो देखिए, इसका आज मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं कि क्या आज मैं बनाती हूँ।
तो देखिए, मैंने ना पुरानी लेगिंग ली है। तीन लेगिंग है मेरे पास जिनका कि काफ़ी ख़राब हो गए हैं, इलास्टिक भी बिल्कुल ख़राब हो गया है इनका, और थोड़ी थोड़ी सी बीच में जैसे इनको छोटे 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 से टक पड़ जाते हैं ना, वो पड़ गए हैं। तो इन्हीं का यूज़ करके मैं एक बहुत ही प्यारा सा, इसको आप फ्लोर मैट या डोर मैट कुछ भी बोल सकते हो, आप बड़े साइज़ का छोटे साइज़ का बना सकते हो। मेरे पास अभी तीन ही हैं, तो मैं एक जैसे फ्लोर मैट बनाऊंगी। अगर आपके पास काफ़ी सारी है ना, तो आप या टी शर्ट वगैरह पड़ी हैं आपके पास, तो उनको यूज़ करके आप काफ़ी बड़े साइज़ का गद्दा बना सकते हो। तो देखिए, ऊपर से इलास्टिक को मैंने कट कर लिया है। अब ढाई ढाई इंच चौड़ी पट्टियाँ मैं कट कर लूँगी। तो पहले ऊपर वाली साइड से ये देखिए मैंने पट्टियों को कट कर लिया है। ये देखो, यहाँ से जॉइंट है ना, तो इसको मैं खोल लूँगी और लंबी लंबी पट्टियाँ जो है मैं सारी कट कर लेती हूँ। तो तीनों पट्टियों कलर की <laughs> पट्टियाँ मैंने कट कर ली हैं। अब नीचे वाली साइड लगाने के लिए ना कोई भी पुराना वेस्ट कपड़ा आप ले लीजिए। तो मैंने अपनी एक बहुत ही पुरानी सी बेडशीट का यूज़ किया है, जो कि काफ़ी वीडियोस में मैंने पहले भी इसको यूज़ किया है, क्योंकि ये कपड़ा तो दिखेगा नहीं लाइनिंग वाला ना। तो देखिए, इस तरह से हमने पट्टी को जोड़ना है। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा वीडियो है और बहुत ही आपको पसंद भी आने वाला है, और बिल्कुल वेस्ट चीज़ों को हम इसमें यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए, सिलाई मैंने लगा ली है। अब जो मैंने आपको ये छोटे-छोटे फोम के टुकड़े भी मेरे पास जो पड़े हैं ना, ये सभी का मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो देखिए किस तरह से मैं रखती हूँ। तो इस तरह से फोल्ड करके मैं रखूँगी। फोम के जितने भी छोटे-छोटे टुकड़े हैं ना, सभी को मैं यूज़ कर लूँगी। ये देखिए, इस तरह से रखते हुए मैं सिलाई लगाती जाऊँगी। और बीच में ये देखिए, अब यहाँ तक थोड़ी सी कम है ना, तो यहाँ से मैं जोड़ डाल लूँगी। ये ऐसे नहीं कि हमने कोई सिलाई लगानी है, ऐसे ही रख देना है। ये देखो, थोड़ी थोड़ी फोम जो है हमारी सिलाई के नीचे भी दबनी चाहिए। तो यहाँ से सिलाई के नीचे भी थोड़ी थोड़ी फोम हमारी दब गई है।
और थोड़े छोटे मोटे पीस भी आप देखिएगा, मैं सारे यूज़ करूँगी। कोई भी हम छोटा मोटा पीस जो है फेंकेंगे नहीं। तो काफ़ी टाइम से ना मैंने इनको संभाल के रखा था। तो मैंने कहा जब भी मेरा ये वाला मैं बनाऊँगी प्रोजेक्ट तो मुझे ये सारे काम आ जाएँगे। तो कोई भी चीज़ मैं फेंकती नहीं हूँ छोटे मोटे पीस रख लेती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कभी ना कभी तो मैं उनका कुछ बनाऊँगी तो वो मेरे काम आ जाएँगे। और वही आइडिया मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ ताकि आपको भी आ, कुछ आइडिया मिल सके। और आप भी अगर आपके पास कोई पुरानी लेगिंग्स पड़ी हैं या पुरानी टी शर्ट्स पड़ी हैं या बच्चों के छोटे टी शर्ट जो होते हैं कोई टॉप वगैरह या ऐसे जो हौजरी फैब्रिक होता है ना उसका भी आप बहुत ही इजीली यूज़ कर सकते हो। तो आपको पता है ये जो लेगिंग है, जो कॉटन की लेगिंग होती है ना गर्मियों वाली, इनमें बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होती है। तो ये जो लेगिंग है इनमें काफ़ी स्ट्रेच है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूँ, मैंने कोई नीडल इसमें चेंज नहीं की है। सोलह नंबर की सुई बहुत ही इजीली इस पर चल जाती है। तो देखिए सोलह नंबर की सुई मैं यूज़ कर रही हूँ इसमें, कोई मैंने सुई को इसमें चेंज नहीं किया है। अब देखिए दूसरा पट्टी को भी मैंने लगा लिया है और बीच में फोम रखते हुए फिर से इसी तरह से मैं सिलाई लगाते जाऊँगी। तो फ्रेंड्स मेरा ना थोड़ा सा गला ख़राब है, मुझे कोल्ड हुआ है, इसीलिए बार बार गले में खराश ही हो रही है, खराश। तो ये देखिए इस तरह से हमने रखते जाना है। और एक बात फिर से आपको बता दूँ, थोड़ा थोड़ा मैंने ना फोम जो लगाई है ना आ, सिलाई के नीचे वो दबनी चाहिए आपकी, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो काफ़ी मोटे मोटा बनेगा ये, ऐसा अच्छा सा बनेगा, फुला फुला सा। अब अगली पट्टी लगा दूँगी, तो इसी तरह से सारा मैं कंप्लीट करूँगी। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लग रहा है तो अभी के अभी वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं वीडियो को लाइक करना, और कमेंट भी ज़रूर करना कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है। तो आपके पास भी अगर कोई लेगिंग्स पड़ी हैं या कुछ भी पड़ा है टी शर्ट वगैरह, तो उनका आप ज़रूर बताइएगा और मुझे बनाइएगा और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपका कैसा बना। तो देखिए इस तरह से फोल्ड करके रखते हुए फिर से मैंने सिलाई लगा लेनी है। तो मेरे पास ना आज तीन लेगिंग ही थी मेरे पास, मेरी जो थी। अगर मेरे पास और भी ज़्यादा होती ना तो मैंने काफ़ी बड़े साइज़ का ये बनाना था, लेकिन मैं आपको, मैंने आइडिया तो आपको मिल गया होगा ना, आप बड़े साइज़ का भी बना सकते हो। बस हमें क्या चाहिए होता, थोड़ा सा आइडिया चाहिए होता। अगर हमें कुछ किसी वीडियो से आइडिया मिल जाए, जैसे आपको आइडिया मिल जाएगा तो आप बहुत ही ईजीली इसको बना सकते हो। ऐसे हमारे घर में चीज़ें कोई पड़ी रहती है ना, तो हम सोचते हैं कि इसका क्या करें, ये तो बिल्कुल वेस्ट है, तो हमारे किसी काम नहीं आएगा। तो अगर थोड़ा सा आइडिया मिल जाए तो बस हम चीज़ें बना सकते हैं। तो अभी इसी तरह से मैं पूरा इसको भर लूँगी।
और सिलाई लगाते वक्त आपने इस बात का भी ध्यान रखना है, जो नीचे हम फैब्रिक हमने लगाया है ना, उसको भी साथ साथ में आपने खींच सेट करते रहना है। ये ना हो नीचे वाली साइड हमारा ये कपड़ा इकट्ठा होता जाए और आपका जो ये प्रोजेक्ट है ख़राब हो जाए। तो इसलिए नीचे वाले कपड़े को भी आपने थोड़ा सा खींच के रखना है, क्योंकि ऊपर वाला जो लेगिंग वाला फैब्रिक है ना, वो तो आपको पता है कि कितना इसमें स्ट्रेच होती है, तो उसमें खिंचाव आ जाता है। तो आपने इसी तरह नीचे वाले फैब्रिक को, जो लाइनिंग फैब्रिक है ना, सॉरी बेस वाला फैब्रिक है, उसको भी आपने खींच के रखना है ताकि उसमें झोल ना आए। तो कई व्यूवर्स ने मुझे पूछा पूछा था कि आप लेफ़्ट हैंड से स्टिच करते हो, तो नहीं, वीडियो मैं जो है फ्रंट कैमरे से बनाती हूँ, तो आपको इस तभी लगता होगा कि मैं लेफ़्ट हैंड से करती हूँ, तो ऐसा नहीं है। वीडियो बस इतना है कि वीडियो जो है मैं फ्रंट कैमरे से बनाती हूँ। तो जिस साइड से भी आपको स्टिच करने में इजी लगे ना, उस साइड से आप रख लीजिए। तो ये देखिए, इस तरह से मैं इसको सारा स्टिच करके पूरा मैं कंप्लीट करूँगी। तो आप देख रहे हैं ना, कोई भी कपड़ा मेरा बड़ा छोटा नहीं हो रहा है, क्योंकि मैं साथ में जो नीचे वाला कपड़ा है उसको भी साथ साथ में सेट करती जा रही हूँ। तो इस बात का आपने ध्यान रखना है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है बनाने में, ये बहुत ही आसान है। अगर आपको लगता है कि इसमें ज़्यादा मेहनत है तो मैं कहूँगी कि नहीं, ज़्यादा मेहनत इसमें नहीं है। नहीं है। तो देखिए लास्ट में एक पट्टी मैं और लगा दूँगी येलो कलर की, ताकि पूरा कपड़े को हम इसको कवर कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे एक पट्टी लगा के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए बन के हमारा ये रेडी हो गया। अब हम क्या करेंगे, ये जो एक्स्ट्रा आपको दिख रहा है ना, इसको कटिंग करके पूरा बराबर कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से दोनों साइड से कटिंग करके मैं इसको बराबर कर लेती हूँ। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, जो बैक साइड से आपको ऐसे दिख रहा है ना, इसको कवर करने के लिए हम कोई भी फैब्रिक नीचे वाली साइड पे लगा देंगे। तो ये मेरा शॉल का फैब्रिक था, आ, कपड़ा था, जो मैंने पहले भी एक वीडियो में यूज़ किया था, इसको मैं लगा दूंगी ताकि ये नीचे से भी देखने में काफ़ी अच्छा लगे। इसको आप कहीं पे भी चारों साइड से सिलाई लगा लूँगी ना, कहीं पे भी बैठने के लिए भी यूज़ में ला सकते हो और डोर मैट की तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। और अगर आप बड़े साइज़ का बनाना चाहते हो तो बड़े साइज़ का भी बना सकते हो, जैसे फ्लोर मैट काफ़ी बड़े साइज़ का दरी जैसा होता है ना, इस तरह से आप सर्दियों में धूप में बैठने के लिए नीचे बालकनी में बैठने के लिए भी बना सकते हो। और इसको रोल रोल करके आप गोल करके राउंड करके ना रख भी सकते हो बहुत ही ईजीली।
तो देखिए चारों साइड पहले मैं सिलाई लगा के कपड़े को अटैच कर लेती हूँ। एक्स्ट्रा को मैंने कट कर लिया है। तो देखिए मोटाई तो आप देख ही सकते हैं कितनी अच्छी खासी इसकी बनी है। अब हम इस पर कपड़े की पट्टी लगाएँगे। तो मैंने चार इंच चौड़ी पट्टी ली है। पट्टी जो है मैंने जोड़ डाल लिए हैं इसमें। अब देखिए एक साइड से पट्टी को उल्टी साइड से मैं लगाना इसको शुरू करूँगी। और जब भी आपने ऐसा जो ये लैगिंग वाला फैब्रिक है ना, ये जो मेरी लैगिंग थी बहुत ज़्यादा इसमें स्ट्रेच थी। एक होती है ना उसमें कम होती है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा थी। तो इसको थोड़ा सा हल्का सा हमने खींच के रखना है, बिल्कुल ढीला नहीं छोड़ना है। अगर हम इसको ढीला छोड़ेंगे ना तो इसमें झोल आएँगे फिर। अब देखिए उल्टी साइड से भी अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी। अगर आप इस तरीके से पट्टी लगाओगे ना तब भी अच्छी लगेगी। ये देखिए इस तरह से। लेकिन मैं क्या करूँगी, इसमें थोड़ी सी फोम डाल लूँगी जो मेरे पास पीस बचे हैं ना छोटे छोटे, तो इस तरह से मैं बीच में <clears throat> foam डालते हुए इसको स्टिच करूँगी। ये देखिए बीच में फोम डाल लेना, इसके साथ से इसका लुक जो है काफ़ी अच्छा आया। अब क्या होगा ना, जो हमने बीच में जैसे पट्टियों में फोम डाल के लगाया है ना, अगर पट्टी हम ऐसे ही लगा देंगे ना तो ये पट्टी अच्छे से उभर के नहीं आएगी, दबी दबी सी दिखेगी हमें। तो पट्टी में भी अगर आप लगाते हुए पट्टी लगाते हुए उसके बीच में फोम डाल लेते हो ना, तो वो एकदम से उभरी उभरी आएगी और जो भी हम डोर मैट बना रहे हैं ना उसको एकदम से बढ़िया सा लुक देगी, एकदम बढ़िया और प्यारा सा लुक इसका आएगा। तो इस तरह से पट्टी लगाते हुए ना चारों साइड पे मैं इसको पट्टी लगा लूँगी और बीच में फोम डालते हुए। और ये देखिए इस तरह से हमने लास्ट में जो बचा है ना इसको हम कट कर लेंगे और इसको भी फेंकेंगे नहीं, इसको भी यूज़ करेंगे। ये देखिए एक साइड से पट्टी लगा ली, अब दूसरी साइड से भी लगा लेती हूँ। तो मोटाई आप देख सकते हैं ना कितनी अच्छी आई है इसकी। तो ना मैंने दोनों तीनों साइड पे लगा ली है। अब एक साइड ये देखिए यहाँ पे कैसे लगानी है ये भी आपको दिखा देती हूँ। कपड़े को नीचे वाली साइड को हमने फोल्ड कर लिया यहाँ से, ताकि जो इसके कोने हैं ना अच्छे से बन जाए। और कपड़े को ये देखिए थोड़ा थोड़ा हमने खींच के रखना है क्योंकि इसमें काफ़ी सारी स्ट्रेच है। अब देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लूँगी और थोड़ा सा छोड़ूंगी, उसको हमने नीचे वाली साइड को दबा लेना है। ये देखिए इस तरह से दबाते हुए ये देखो दोनों साइड से हमने कपड़े को फोल्ड कर लिया। अब सीधा करके दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरह से फिनिशिंग आएगी इसकी। अब इसमें भी फोम डाल लेते हैं। ये देखिए यहाँ से डाल के और फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए अब कोना भी हमारा अच्छे से बन जाएगा। तो आपको कैसा लगा ये आइडिया ज़रूर बताइएगा और आप आप भी इस तरीके को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। काफ़ी बढ़िया आपका प्रोजेक्ट बनेगा, जो भी आप बनाओगे काफ़ी अच्छा बनेगा।
ये देखिए एकदम से बराबर हमारा ये आ गया। अब यहाँ से भी फोम को अंदर वाली साइड को करते हुए कपड़े को फोल्ड इस तरह से ये देखिए फोल्ड करेंगे और सिलाई को कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए बनके ये जो फ्लोर मैट है हमारा बनके रेडी हो गया और बहुत ही प्यारा ये बना है। ये देख लीजिए देख लीजिए आप, मोटाई भी कितनी अच्छी आई है और देखने में भी ये काफ़ी सुंदर बना है। और जो हमारे पुराने जो कपड़े थे वेस्ट, वो भी हमारे काम आ गए। तो आपको पता है कोई भी कपड़ा मैंने नया इसमें यूज़ नहीं किया है, पुराने कपड़ों का ही यूज़ किया है। तो देख लीजिए मोटाई में भी काफ़ी अच्छा आया है और जो इसकी पट्टी साइड पे मैंने लगाई है वो भी बहुत ही बढ़िया लगी है। तो कैसा लगा आपको? मुझे बहुत ही पसंद आया ये और मेरी जो वेस्ट कपड़े थे ना <laughs> वो भी मेरे काम आ गए। तो ये देखिए बैक साइड पे मैंने ये वाला फैब्रिक लगा दिया था जो कि मैंने मेरा पुराना शॉल था एक, उसका मैंने यूज़ किया था। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी नए आइडिया के साथ। तब तक के लिए okay, bye bye and take care.